खुलेआम भाजपा प्रवक्ता बनकर अपने को पत्रकार बताने वाले Amish Devgan को सरकार समर्थित एंकरिंग के लिए जाना जाता है। Amish Devgan अक्सर खुलकर भाजपा की पैरवी करते हैं एवं विपक्षी नेताओं से खुद ही भिड़ जाते हैं, लेकिन उन पर कई बार विपक्ष के नेताओं ने सर्जिकल स्ट्राइक भी कर दिया है। कांग्रेस नेता राजीव त्यागी द्वारा Amish Devgan के लिए वो अपमानजनक टिप्पणी याद ही होगी आप लोगों को। कांग्रेस नेता राजीव त्यागी द्वारा की गई अपमानजनक टिप्पणी सुनने के कुछ दिन बाद तक Amish Devgan शांत थे, लेकिन ये शांति अधिक देर बनी नहीं रही। वो कुछ दिन बाद फिर मोदी भक्ति में लीन हो गए, लेकिन ये Amish Devgan जैसे के लिए कोई बड़ी बात नहीं है। अब उन्होंने फिर सोशल मीडिया पर एक ऐसी टिप्पणी की है कि समूचे विपक्ष के नेताओं ने मिलकर Amish Devgan की जमकर क्लास लगा दी। Amish Devgan ने भाजपा प्रवक्ता के तरह के एक ट्वीट करके विपक्षी नेताओं को घेरते हुए लिखा, महागठबंधन की महारैली में अभी तक का एजेंडा सिर्फ मोदी हटाओ खुद को बचाओ, फिर आपस में निपटाओ, पीएम किसी को भी बनाओ, देश में बस पुराने दिन ले आओ और मजे उड़ाओ। सपा नेता आशीष यादव ने Amish Devgan की हेकड़ी निकालते हुए जवाब दिया, अपने मजे के लिए हर हाल में सत्ता के बचाव में जब आप एक तरफा हो जाएंगे, जनता की लड़ाई लड़ रहे संयुक्त विपक्ष की बात आप कहां समझ पाएंगे। Amish Devgan बंगाल की धरती से मां माटी मानुष की एकता की आवाज भाजपा के पतन और जनता की महाविजय का उद्देश्य है। वहीं इसके बाद अमीश बैकफुट पर आकर कहने लगे कि आशीष भाई आपकी बात से सहमत हूं, बीजेपी के लिए एकजुट विपक्ष सहमत बड़ी चैलेंज है, पर एजेंडा सिर्फ मोदी हटाओ नहीं हो सकता। मैंने अपनी राय दी, अफसोस आपकी तरफ की आपको नहीं लगी, थोड़ा टॉलरेंस दिखाएं यादव जी। इसके बाद सपा नेता ने जवाब देते हुए लिखा, भाई Amish Devgan जब आप सच को छुपाएंगे, आप ही बताएं बतौर पत्रकार जनता से आप कैसे न्याय कर पाएंगे। यही राय आपकी बतौर एंकर डिबेट से झलकती है। देवगन साहब, पक्ष विपक्ष का अपनी निजी राय के हिसाब से मत रखिए। सपा और नेताओं में भी Amish Devgan की जमकर क्लास ली। वहीं कांग्रेस नेत्री प्रियंका चतुर्वेदी ने तो Amish Devgan के ट्वीट को संबित पात्रा द्वारा लिखा हुआ बता दिया कि अमीश पर चुटकी ली। अमीश के ट्वीट द्वारा विपक्ष के लिए प्रयोग किए गए शब्दों पर कई पत्रकारों ने कड़ी प्रतिक्रिया दी है। Bureau report, Pal Pal news.